Hello friends, welcome back to HomeStyle Cooking by Pooja. अलग अलग टेस्टी और हेल्दी रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये चैनल पर आपको मिलेंगे एकदम इजी एंड क्विक रेसिपीज़ जो बनेंगे घर में मौजूद सामग्री से ही। तो चलिए देखते हैं आज की हमारी रेसिपी।
फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे पोहा और सूजी से बनने वाली और एकदम झटपट तैयार होने वाली एक नाश्ता की रेसिपी। तो आज की हमारी रेसिपी है पोहा डोसा। इसके लिए यहाँ मैंने एक कप जाड़ा पोहा लिया है। अब सबसे पहले हम ये पोहा दो बार पानी से धो के लेंगे, क्योंकि इसके ऊपर बहुत बार डस्ट होती है। पोहा धो के मैंने पूरा पानी इसमें से निकाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे ये एक कप सूजी। अब इसमें हम डालेंगे ये थ्री फोर्थ कप दही, आधा टीस्पून नमक। इसी के साथ ये एक कप और पानी डाल देती हूँ मैं इसमें। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि हमने इसमें पोहा लिया है और सूजी ली है, ये दोनों चीज़ें पानी एब्जॉर्ब करेगी। और अब मिक्स करने के बाद हम इसे एक पाँच मिनट के लिए ऐसे ही साइड में रख देते हैं। अब जब तक अपना डोसे का बैटर भीग रहा है तब तक हम इसके साथ खाने के लिए एक चटनी बनाएँगे। ये चटनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने फ्रेश नारियल लिया है थोड़ा सा, दो हरी मिर्च, दो तीन लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा हरा धनिया और ये एक टीस्पून जितने मैंने भुने हुए चने लिए हैं। ये चटनी हमारी एकदम झटपट तैयार हो जाती है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये चटनी खट्टी मीठी बनाने के लिए इसमें मैं डालूंगी एक टीस्पून चीनी, एक टीस्पून नींबू का रस और स्वादानुसार नमक। और अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसको महीन पीस लेती हूँ। तो ये लीजिए, यहाँ पे अपनी एकदम बढ़िया से चटनी भी बनके तैयार हो गई है। तो अब हम ये चटनी के लिए एक फटाफट से तड़का भी तैयार करेंगे। तड़के के लिए हम एक टेबलस्पून तेल लेंगे। अब ये गरम तेल में हम डालेंगे ये आधा टीस्पून उड़द की दाल, आधा टीस्पून राई, आधा टीस्पून जीरा और थोड़ा सा करी पत्ता। तो ये हमारा चटनी के ऊपर डालने के लिए तड़का भी तैयार हो गया है। अब ये गरम गरम तड़का जाएगा अपने चटनी के ऊपर। तो फिलहाल हम ये चटनी अब साइड में रख देते हैं। पाँच मिनट के बाद अब ये देखिए, हमने जो पानी डाला था वो पोहा और सूजी ने सोक कर लिया है। तो अब हम ये अपना सारा मिश्रण एक मिक्सी के बर्तन में डालेंगे। अगर आपका मिक्सी का बर्तन छोटा है तो आप ये दो बैचेस में भी कर सकते हो। अब इसमें हम डालेंगे फिर से एक कप भर के पानी।
इसको भी हम एकदम महीन पीस लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह हम इसको एकदम फाइन पीस देंगे। अब हम ये पीसा हुआ बैटर अपना उसी बोल में निकाल देंगे। तो मैंने भी अपना बैटर दो बैचेस में पीस दिया है। इसकी कंसिस्टेंसी हम ऐसे ही रखेंगे, जैसे हमारे नॉर्मल डोसा जब हम बनाते हैं उसकी कंसिस्टेंसी होती है वैसे ही। तो चलिए अब हम इससे डोसे बनाएँगे, लेकिन उससे पहले हम इसमें ये पाव टीस्पून मीठा सोडा डाल देंगे, या तो फिर आप इसमें इनो भी डाल सकते हो। और फिर से इसको एकदम बढ़िया से मिक्स करेंगे। अब डोसा बनाने के लिए नॉनस्टिक पैन में मैं थोड़ा सा ऑयल डाल देती हूँ और ये ऑयल को हम टिश्यू पेपर की मदद से वाइप करके लेंगे। और अब इसमें जाएगा अपना ये डोसे का बैटर। बैटर डालने के बाद हल्के हाथ से इसको हम स्प्रेड करेंगे। तो इसको हम ज़्यादा पतला भी नहीं बनाएँगे, थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे। और इसको मैं अब ढक के एक दो मिनट तक अच्छे से स्लो गैस पे पकने दूँगी। और अब दो मिनट के बाद ये देखिए, अपने डोसे के ऊपर कितनी एकदम बढ़िया से जाली भी आ जाती है। और अब ये ऊपर से पूरा ड्राई हो गया है तो आप चाहो तो आप इसे ऐसे ही निकाल सकते हो, या तो फिर इसको हम एक बार पलट देंगे। दूसरे साइड से सिर्फ़ आधे मिनट में इसको पकने दूँगी। तो ये डोसा बनाना बहुत ही आसान है, क्योंकि ये बहुत ही फटाफट बन जाते हैं। तो हम इन्हें सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं। ये देखिए। तो अब इसी प्रकार मैं अपने सारे डोसे बना देती हूँ। और ये खाने में बहुत ही एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बनते हैं। तो आपके घर में अगर छोटे बच्चे या बुज़ुर्ग हैं तो उनको भी आप ये नाश्ता खिला सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, यहाँ पे कुछ डोसे मैंने बना के तैयार किए हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये डोसे में कितनी एकदम बढ़िया से जाली आ जाती है। इसका कलर भी कितना एकदम सुंदर आ जाता है। और ये इतना सॉफ्ट बनता है कि ये देखिए, एकदम अपना रुमाल होता है वैसे ये देखिए, बिल्कुल भी टूटेगा नहीं। और आपने तो देखा ही है, इसमें हमने बनाने के लिए बिल्कुल तेल का यूज़ नहीं किया है तो भी ये बिल्कुल चिपकते नहीं है और एकदम बढ़िया से सॉफ्ट बन जाते ये देखिए। और हमने ये जो नारियल की चटनी बनाई है, उसके साथ ये खाने में तो बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो आप भी मेरी ये रेसिपी एक बार ज़रूर बना के देखिए। तो चलिए अब हम फिर मिलेंगे ऐसी एक मज़ेदार और इजी रेसिपी के साथ। तब तक thank you.